Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I am going to start world geography. This is the first part of world geography. I will complete this uh, in within a week. एक ऑलमोस्ट एक वीक लगेगा इसको, क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा है और इसमें चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पहली बार सभी बच्चे पढ़ रहे हैं तो हमें उस हिसाब से चलना है। अगर किसी ने पढ़ा है तो वो और कोई कोई चीज़ पढ़ लें, जिसने ये नहीं पढ़ा है तो वो पढ़ लो अच्छे से, क्योंकि मैं उसको अच्छे से कवर करने वाला हूँ। एक ही बार पढ़ो World Geography को। अगर आप इसके लिए भी सिविल सर्विस के लिए तैयारी करो, उसमें भी इसमें काफ़ी वेटेज है और इसमें तो दिया है JKSSB में, ठीक है, आगे जो भी पोस्ट है उसमें भी होंगे, तो इसलिए एक ही बार पढ़ लो, फिर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैं स्टार्ट करूंगा, ठीक है। I am presenting this lecture series to Triple S, one of the best platform for free education, having more than one lakh twenty six thousand subscriber. ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और लाइक करो। कल मैंने आपको कल मैंने कंप्लीट किया क्लाइमेट। क्लाइमेट में मैंने उसमें फ्लड्स दिया था और ड्राउट जो था वहाँ पर ड्राउट दिया था मैंने और फ्लड्स दिया था मैंने। वो आप खुद कर सकते हो, उसमें पढ़ना ही थोड़ा सा क्या होता है, उसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, लेकिन पता होना चाहिए क्लाइमेट के रिलेटेड आप लोगों को, ठीक। दूसरी बात दूसरी बात ये कि मैंने Köppen क्लासिफिकेशन आपको दिखाया, सबका Köppen का क्लासिफिकेशन दिखाया मैंने। अब आपको इंडिया के लिए आइडेंटिफाई करना है Köppen का क्लासिफिकेशन कौन सा है, कौन सा टाइप है Köppen का क्लासिफिकेशन इंडिया के लिए, क्योंकि अगर आपको पता है इंडिया मानसून में आता है, ट्रॉपिकल रेंज में आता है और मानसून क्लाइमेट है, तो आपको पता है ट्रॉपिकल के लिए कोड क्या था, किस ग्रुप से बिलोंग कर रहा था और कौन सा टाइप ऑफ ग्रुप, कौन सा टाइप ऑफ क्लाइमेट था। एक तो था कौन सा ग्रुप और कौन सा टाइप था, आपको आइडेंटिफाई करना टाइप में कौन सा आएगा, मानसून आएगा और कौन सा और क्या बोलते उसको, ग्रुप में कौन सा आएगा, वो आप खुद आइडेंटिफाई कर सकते हो। अगर आपको कल कल वाला कॉन्सेप्ट समझ आएगा, आप खुद आइडेंटिफाई करोगे इंडिया के लिए कौन सा है, क्योंकि आपको इंडिया पता है, इंडिया आता है ट्रॉपिकल जोन में, तो इंडिया में ट्रॉपिकल जोन तो है लेकिन कौन सा मानसून, तो आपको खुद आइडेंटिफाई करना है। नेट पे देखना नहीं है, पहले खुद कोशिश करो, ठीक है, वो आप खुद कर सकते हो, उतना तो आप थोड़ा सा कर सकते हो, ठीक है। हम्म चलो हम स्टार्ट करते हैं। देखो, हम पढ़ रहे हैं World Geography को। World Geography को पढ़ने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, जो भी हमारे पास कॉन्टिनेंट्स हैं उन कॉन्टिनेंट्स के बारे में हमें डिटेल पढ़नी है। जैसे हमने इंडिया पे माउंटेन्स देखे, कौन कौन सा माउंटेन है, वैसे हर एक कॉन्टिनेंट में माउंटेन, हर एक कॉन्टिनेंट में देखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास होता है, किस किस स्टेट के थ्रू पास होता है इन कॉन्टिनेंट्स के थ्रू, वो सब कुछ हमें जानना है अच्छे से। सबसे पहला जो बेसिक पॉइंट जो है, यहाँ से आपको जो क्वेश्चन मिलेगा इस टेबल से, वो आपको याद रखना है। सबसे पहले एरिया नहीं पूछा जाएगा अफ्रीका का, ये आपको याद नहीं रखना है, लेकिन स्टिल इस पर लिखा हुआ आप ध्यान दे सकते हैं। यहाँ पर लॉन्गेस्ट रिवर जो है ये पूछा जाता है, आप एग्जाम में देखोगे, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेना किसी भी एग्जाम के जहाँ पर World Geography सिलेबस में है, वहाँ पर पूछा जाता है लॉन्गेस्ट रिवर। हम अफ्रीका कॉन्टिनेंट, मैंने अफ्रीका से स्टार्ट किया, याद रखना अफ्रीका से स्टार्ट किया मैंने, उसके बाद हम करेंगे एशिया, सब कुछ करेंगे, लेकिन मैंने आज अफ्रीका से स्टार्ट किया।
ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट एरिया इसका कितना है याद रखने की जरूरत नहीं है। दूसरा जो है that longest river, longest river इसका कौन है आपको बोलना है, जो रिवर नाइल जो है इसका लॉन्गेस्ट रिवर है, याद रखना। लेंथ रखने, इसकी लेंथ कितनी है याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही आप याद रखो। अफ्रीका कॉन्टिनेंट का लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा है आपको बोलना है, वो नाइल रिवर है। आई होप ये बात आपको समझ आई होगी। उसके बाद हाईएस्ट माउंटेन, ये भी मैं फैक्चुअल बोल रहा हूँ लेकिन फैक्ट्स पे World Geography पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हाईएस्ट माउंटेन कौन सा है आपको याद रखना, उसका नाम है किलीमंजारो, याद रखना किली K I L I M A N J A R O, याद रखो किलीमंजारो। किली क्वेश्चन आएगा किलीमंजारो किस कॉन्टिनेंट में, आपको बोलना है किलीमन किलीमंजारो जो है that is in Africa continent, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में कौन सा माउंटेन है, हाईएस्ट माउंटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है लॉन्गेस्ट डेजर्ट कौन सा है, सबसे बड़ा डेजर्ट कौन सा है अफ्रीका में, सबको पता होगा, सबने सुना होगा Sahara desert. Thar desert India में है लेकिन जो सहारा डेजर्ट है ये अफ्रीका में है, ये आपको याद रखना है। हाईएस्ट वॉल्केनो ये भी किलीमंजारो ही है, ठीक है। हाईएस्ट माउंटेन भी किलीमंजारो है और हाईएस्ट वॉल्केनो जो है ये भी किलीमंजारो में है, ठीक है। Longest rift valley, rift valley Africa में भी है, आपको याद रखना। Longest rift valley that is great rift valley, याद रखना, इस पॉइंट को पूछा गया एग्जाम में। नेक्स्ट अगर चलेंगे that is the biggest lake जो है that is lake Victoria, ये भी पूछा जाता है। यहाँ पर हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, हर एक पॉइंट, आप हर एक पॉइंट में ऊपर क्वेश्चंस आप एमसीक्यू देखोगे जो एसएससी सीजीएल में सीडीएस में वहां पर पूछे जाते हैं, आप याद रखोगे, आपको यहाँ पर पूछा, क्योंकि अगर उन्होंने दिया है फिजियोग्राफी वर्ल्ड की तो यहाँ से आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं। लार्जेस्ट आइलैंड जो है that is Madagascar, ये आपको याद रखना है, मैंने आपको दिखाया था, अभी मैं दिखाऊंगा आपको अफ्रीका पहले मैप ही दिखाऊंगा। चलो ये देख सकते हो, ठीक है, ये पूरा अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, ठीक। और यहाँ पर ऐसे एक ये है, उसको बोलते हैं हम मेडागास्कर, ये आपको पता ही है, मैंने पिछले लेक्चर में बताया था मेडागास्कर। उसके बाद अगर हम बात करेंगे लोवेस्ट पॉइंट जो है लेक एसल, एसल याद रखना, लेक एसल जो है ये लोवेस्ट पॉइंट है, अफ्रीका का लोवेस्ट पॉइंट है, ठीक है। ये सभी की पॉइंट्स है, सभी की पॉइंट्स को आपको याद रखना है। इसका लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा, हाईएस्ट माउंटेन कौन सा, लॉन्गेस्ट डेजर्ट कौन सा, हाईएस्ट वॉल्केनो कौन सा है, लॉन्गेस्ट रिफ्ट वैली का नाम याद रखना है, बिगेस्ट लेक कौन सा, लार्जेस्ट आइलैंड कौन सा, ये आपको सभी कुछ पता होना चाहिए। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका लॉन्गिट्यूडनल और लैटिट्यूडनल एक्सटेंट क्या है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले जो पहला पॉइंट जो है हम जाएंगे उस पर, अब जो हमें पढ़ना है वो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। हम्म ये वाला वर्ल्ड फिजिक फिजिकल Geography का सबसे पहला अफ्रीका हम कर रहे हैं, ठीक है। जो भी मैं पॉइंट बोलूँगा उस पॉइंट को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, किस तरीके से पॉइंट्स आए हैं, हर एक पॉइंट का एक एक मीनिंग है। सबसे पहला point, Africa is the only continent through which the Tropic of Cancer, equator and Tropic of Capricorn passes. एक ऐसा कॉन्टिनेंट, सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉन्टिनेंट है जिसके थ्रू तीनों लैटिट्यूड्स पास होते हैं। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर भी पास होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी पास होता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी पास होता है। ये आपको याद रखना है।
Tropic of Cancer, equator and Tropic of Capricorn passes. समझ आया? पहला पॉइंट सबसे यही बनता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ये बोल सकते हो कि आ, क्या बोलते हैं इसको, कहाँ गया ये, इसके थ्रू क्या होता है आपको बोलना है, इसके थ्रू जो है इक्वेटर भी इसके थ्रू पास होता है, ठीक है, इक्वेटर भी इसके थ्रू पास होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी पास होता है इसके थ्रू, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी इसके थ्रू पास होता है। किस कॉन्टिनेंट के थ्रू आपको बोलना है अफ्रीका कॉन्टिनेंट के थ्रू। इंडिया के थ्रू सिर्फ और सिर्फ क्या पास होता है, आपको बोलना है इंडिया के थ्रू पास सिर्फ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ही पास होता है। लेकिन अगर अफ्रीका कॉन्टिनेंट देखेंगे यहाँ पर तीनों, ये सबसे पहला पॉइंट आपका यही बन जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब क्वेश्चन है, चलो ठीक है, हम तो हमने तो हमें तो पता चल गया कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है अफ्रीका के थ्रू। अब अफ्रीका के किस किस स्टेट के थ्रू पास होता है, सॉरी किस किस कंट्री के थ्रू पास होता है, जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट है उसकी कंट्रीज जो है किस किस कंट्री के थ्रू पास होता है, ये आपको याद रखना। Somalia, Kenya, Uganda, Democratic Republic of Congo, ठीक है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो और कांगो, हाँ ये हो गया गैबन, ये आपको याद रखना है। एक सेकंड रुको, मैं आपको मैप पे ही दिखाता हूँ। ठीक है, ये आप देखो मैप, मैंने क्या बोला, ये ट्रॉपिक ऑफ इक्वेटर जो है किस किस कंट्री के थ्रू पास होता है ये आपको जानना है, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कैंसर के भी थ्रू पास होता है, ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। एक सेकंड रुको, को मैं दिखाता हूँ, एक सेकंड, एक सेकंड रुको। ये आप देखो यहाँ पर मैंने क्या बोला, ट्रॉपिक ऑफ कैप कैंसर भी, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी और इक्वेटर भी पास होता है किसके थ्रू, आपको बोलना है अफ्रीका के थ्रू। अब कौन कौन सी कंट्रीज हैं जो आपको याद रखना ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के लाइन देखो यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं ये वाली लाइन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, मैं इसको जूम कर रहा हूँ सो that आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहला देखो, यहाँ पर यहाँ पर इस साइड अगर देखोगे तो इजिप्ट के थ्रू पास होता है, लीबिया के थ्रू पास होता है, ठीक है, अल्जीरिया के थ्रू पास होता है, ठीक, यहाँ पर क्या है वेस्टर्न सहारा के थ्रू पास होता है, ठीक है, मॉरिटीना के थ्रू पास हो जाता है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो जो मैंने हाईलाइट किया इनको याद रखना है आपको। क्वेश्चन आ जाएगा ऐसा कौन सी कॉन्टेंट, ऐसी कौन सी कंट्री है जिस कंट्री के थ्रू ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है, जो twenty three and half degree वाली है, ये वाली लाइन है। आपको बोलना है इजिप्ट के थ्रू पास होता है, लीबिया के थ्रू, अल्जीरिया के थ्रू, ठीक है, मॉरिटीना के थ्रू, ठीक है, वेस्टर्न सहारा के थ्रू ये पास होता है। ये आपके टिप्स पे होने चाहिए, आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट जो है इसका थोड़ा सा मैं नीचे अगर आऊँगा फिर पूछा जाएगा इक्वेटर बोलो, इक्वेटर किस किस कंट्री के थ्रू पास होता है, आपको बोलना ये एक इक्वेटर की लाइन है, ये पास किस किस के थ्रू होता है, आपको बोलना है सोमालिया के थ्रू। देखो ये सोमालिया यहाँ तक है ना, सोमालिया के थ्रू पास होता है, कीनिया के थ्रू पास होता है, ठीक है, युगांडा याद रखना इसके थ्रू पास हो जाता है, ठीक है, रिपब्लिक, ठीक है, कॉन्गो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक जिसको बोलते हैं, याद रखना, जिसको जायर भी नाम बोलते हैं, Z A I R E, ये पूछा जाता है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, या इसको जायर भी बोला जाता है। ये सब कुछ आपको वर्ल्ड का पता होना चाहिए, ठीक है। गेवन के थ्रू भी, ठीक है, पास हो जाता है, और कॉन्गो डेमो, ठीक है, एक है कॉन्गो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, दूसरा है कॉन्गो डेमोक्रेटिक, याद रखना, एक है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, दूसरा है कॉन्गो डेमोक्रेटिक, ये आपको याद रखना है। इन पांच छह कंट्रीज के थ्रू ये पास होता है। फिर से मैं बोल रहा हूँ, सोमालिया के थ्रू पास होता है, कीनिया के थ्रू पास होता है, युगांडा के थ्रू पास होता है, रिवाडा, अच्छा ये बाद में बताऊंगा मैं रिवाडा क्या है, कॉन्गो जायर के थ्रू पास हो जाता है, ठीक है, और यहाँ पर गेबन के थ्रू पास हो जाता है और कॉन्गो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक के थ्रू पास हो जाता है, ये आपको याद रखना है। थर्ड जो है that is tropic of, ये आपके नोट्स पर नोट्स पे लिखना है आप लोगों को ये, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको बोलना है कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी पास होता है, तो इसका twenty three and half degree south वाला पार्ट जो है that is tropic of Capricorn. तो कौन कौन सा है, मोजाम्बिक क्यू, यहाँ पर याद रखो मोजाम्बिक के थ्रू पास हो जाता है, साउथ अफ्रीका के थ्रू भी पास हो जाता है, ठीक है, और यहाँ पर जो है बोत्सवाना के थ्रू भी पास हो जाता है, ठीक है, और नमीबिया के थ्रू भी पास हो जाता है। तो मैंने क्या बोला, नमीबिया बोला मैंने, बोत्सवाना मैंने बोला, मोजाम्बिक मैंने बोला, और क्या मैंने बोला यहाँ पर, और मैंने बोला साउथ अफ्रीका के थ्रू भी पास हो जाता है, और अगर इसको आगे करेंगे तो मेडागास्कर के थ्रू भी ये पास हो जाता है, ये आपको याद रखना है। ये हर एक पॉइंट यहाँ पर आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये हो गया मैप्स के थ्रू भी। मैं आगे चलता हूँ, नेक्स्ट पॉइंट क्या है। मैंने तो एक लाइन पढ़ी है यहाँ पर, लेकिन इस एक लाइन से बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको बोला। अब यहाँ पर याद रखने की जरूरत नहीं, इक्वेटर पास थ्रू ये मैंने आपको बोला है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट जो है that is Africa is the world second largest and the second populous. Africa जो है वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है, ठीक है, and second most populous continent. That means पहला तो कोई होगा, तो पहला कॉन्टिनेंट कौन सा है मोस्ट पॉपुलस, मैं आपके आगे बताऊंगा, वो एक्चुअली ASIA है, और उसके बाद जो है अफ्रीका। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस कॉन्टिनेंट में आपको बोलना है ASIA में, उसके बाद सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलस कंट्री कौन सा आपको बोलना है अफ्रीका है, ठीक है। और सेकंड वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट भी, एक तो पॉपुलस के हिसाब से तो एक तो एरिया के हिसाब से भी। It is as dark continent, ठीक है, it sorry it is called as dark continent और black continent because it contains thick forests and was discovered much later. याद रखना सबसे पहला एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसको डार्क कॉन्टिनेंट भी बोला जाता है। क्वेश्चन आएगा कि डार्क कॉन्टिनेंट किसको बोलता है, आपको बोलना है अफ्रीका को, या इसी को दूसरा नाम बोला जाता है ब्लैक कॉन्टिनेंट। रीजन क्या है इसके पीछे, रीजन ये है कि क्योंकि यहाँ पर थिक फॉरेस्ट्स है तो इसलिए इसको ब्लैक कॉन्टिनेंट बोलते हैं। ये नहीं याद रखना कि यहाँ पर ब्लैक लोग रहते हैं तो इसलिए नहीं, फॉरेस्ट्स यहाँ पर थिक फॉरेस्ट्स हैं, that's why it's called as the black forest, ठीक है, black sorry black continent. Next point अगर हम देखेंगे, सॉरी हाँ नेक्स्ट देखेंगे, ठीक है, southern most point of Africa continent is called Cape of Good Hope. मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बोला था, जब मैं इंडिया का फिजियोग्राफी आपको पढ़ा रहा था, उसमें मैंने आपको बोला था कैप ऑफ गुड होप का मैंने बोला था, इंडिया के बारे में मैंने बोला था कैप ऑफ कैमोरिन जिसको बोलते हैं, कैप ऑफ कन्याकुमारी, लेकिन अफ्रीका का जो ये वाला टिप है इसको बोलते हैं कैप ऑफ गुड होप। मैं मैप का आपको दिखाऊं फिर से, क्योंकि मैं विजुअलाइजेशन से ही आपको पता चलेगा।
ये पॉइंट जो है इसको बोला जाता है कैप ऑफ गुड होप, ये वाला पॉइंट, ये जो है यहाँ पर कैप ऑफ गुड होप। और इस कैप ऑफ गुड होप पे एक टाउन है, इसको बोलना है केप टाउन। जो केप टाउन जो है वो साउथ अफ्रीका में, याद रखना केप टाउन जो है वो साउथ अफ्रीका में है। और ये लास्ट वाला जो है ये इसको इसको बोलते हैं, इस पॉइंट को क्या बोला जाता है, आपको बोलना है कैप ऑफ गुड होप, ठीक है। तो जो ब्रिट ब्रिटिशर्स आए थे, यूरो सॉरी ये पोर्टुगीज आए थे इंडिया में सिक्सटीन हंड्रेड में, सॉरी फोर्टीन हंड्रेड में, तो सिक्सटीन हंड्रेड में आई थिंक, हम्म तो वो आए थे यहाँ पर, तो उन्होंने कैप ऑफ गुड होप का ये रास्ता चुना था, ठीक है। तो यहाँ पर ये पॉइंट मैंने आपको बोला। आगे चलते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है Africa almost touches Europe at one at one place and Asia at two places. Most important point यही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अफ्रीका यूरोप को भी टच करता है और एशिया को भी टच करता है। मतलब यूरोप को दो जगहों पर टच करता है, यूरोप को एक जगह पर टच, अगर मैं अफ्रीका बना रहा हूँ ये यहाँ से यूरोप अगर आ जाएगा, यूरोप को एक जगह पर टच करता है और अफ्रीका और एशिया को दो जगह पर टच करता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूरोप जो अफ्रीका जो है ये टच करता है किसके साथ, यूरोप के साथ भी और एशिया कॉन्टिनेंट के साथ भी, लेकिन यूरोप को एक जगह पर टच करता है और अफ्रीका को दो जगह पर टच करता है। मैप में मैं दिखाता हूँ आपको, एक सेकंड रुको मैं दिखाता हूँ, ठीक है। कहाँ पर टच करता है आपको बोलना दो जगह पर टच होता है। हाँ, कहाँ कहाँ पर, सबसे पहला आपको याद रखना स्ट्रेट ऑफ स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर, याद रखना स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर, ठीक है। ये एक स्ट्रेट है, जैसे मैंने बोला था, मैंने आपको बोला था पालक स्ट्रेट, मैंने बोला था इंडिया और श्रीलंका के बीच में, इसी तरीके से यहाँ पर एक स्ट्रेट है जिसको बोलते हैं स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर। और दूसरा जो है स्यूज कैनाल, याद रखना स्यूज कैनाल पे क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, जब भी World Geography में क्वेश्चन पूछा जाता है स्यूज कैनाल का आपका पता होना चाहिए, आर्टिफिशियल कैनाल है। ये बताऊंगा मैं होता है क्या एक्चुअली ये, ठीक है। तो आपको याद रखना है साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो है ये एशिया को भी टच करता है और अफ्रीका इसको सॉरी यूरोप को भी टच करता है, लेकिन यूरोप को एक जगह पर टच करता है और आ, क्या बोलते हैं एशिया को दो प्लेसेस पे टच करता है। यही हमें समझना है एक एक करके कहाँ कहाँ पर। सबसे पहला Strait of Gibraltar, it separates Morocco that is Africa and Spain. That means देखो एक स्ट्रेट है जिसको बोला जाता है, कौन सा स्ट्रेट आपको बोला है गिब्राल्टर स्ट्रेट एक है जो सेपरेट करता है मोरक्को, that means ये अफ्रीका है, ये यहाँ पर मैंने अफ्रीका का मोरक्को बना लिया और यहाँ से स्ट्रेट पास होती है। फिर ये स्ट्रेट किसको कनेक्ट करता है आपको बोलना है ये किसको कनेक्ट करता है, यूरोप के साथ कनेक्ट करता है अफ्रीका को, लेकिन यूरोप के किस वाले पार्ट के साथ, स्पेन के साथ। तो दैट मीन्स अफ्रीका एक जगह पर टच होता है किसके साथ, यूरोप के साथ, लेकिन वो जगह कौन से आपको बोलना स्पेन के साथ। और अफ्रीका का कौन सा पार्ट यूरोप के साथ टच होता है आपको बोलना मोरक्को टच होता है, सबसे पहला पॉइंट।
एंड ये स्ट्रेट क्या करता है, ये स्ट्रेट जैसे मैंने बोला था ना आपको, अगर आपको याद होगा मैंने इंडिया बनाया था, यहाँ पर मैंने श्रीलंका बनाया था, ठीक है, सॉरी यहाँ पर मैंने श्रीलंका बनाया था, यहाँ पर मैंने बे ऑफ बंगाल लिखा था और यहाँ पर अरेबियन सी। फिर मैंने क्या बोला था, स्ट्रेट क्या करता है, ये स्ट्रेट एक आती है, ठीक है, ये स्ट्रेट एक होती है जो कि बे ऑफ बंगाल को किसके साथ ज्वाइन करता है, आपको बोलना था अरेबियन सी के साथ, तो बन गई स्ट्रेट। तो डेफिनेटली ये स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर जो है, गिब्राल्टर जो ये भी किसी ना किसी को तो टच कर रहा, किसी ना किसी को सी को कनेक्ट करता होगा या किसी ना किसी ओशन को कनेक्ट करता होगा। किस ओशन को या किस सी को कनेक्ट करता, आपको याद रखना है Mediterranean Sea to Atlantic Ocean के साथ इसको ज्वाइन करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं आपको अलग से भी ये पढ़ाऊंगा कौन कौन से इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स हैं वर्ल्ड की और किसको किसके साथ कनेक्ट करता है। That means मैंने आपको ये भी बोला था, अगर देखो मैं इंडिया के कॉन्सेप्ट से आपको समझाऊंगा तब आपको ये समझ आएगा। मैंने इंडिया बनाया था और यहाँ पर श्रीलंका बनाया था। मैंने बोला था एक स्ट्रेट होती है, ठीक है, जो दो लार्ज वाटर बॉडीज को, ये था बे ऑफ बंगाल, ये था बे ऑफ, ध्यान से समझो इस कॉन्सेप्ट को, आगे मैं रिपीट नहीं करूंगा। ये बे ऑफ बंगाल, ये अरेबियन सी था, ये अरेबियन सी था, ये यहाँ पर स्ट्रेट पास हुई थी। इसका मतलब एक स्मॉल वाटर बॉडी क्या कर रही थी, दो लार्ज वाटर बॉडीज को कनेक्ट कर रहा था, बन गया स्ट्रेट, ठीक है। और दो लैंड मासेस को भी सेपरेट कर रहा था ना, इंडिया को किससे सेपरेट कर रहा था, श्रीलंका के साथ सेपरेट कर रहा था। इसको आप ये भी बोल सकते हो दो लार्ज वाटर बॉडीज को कनेक्ट करता था, या आप ये भी बोल सकते हो दो लैंड मासेस को क्या करता था, दो सेपरेट करता था। इस तरीके दोनों कॉन्सेप्ट्स आपको याद रखना। मैंने क्या बोला, मैंने बोला स्ट्रेट क्या करता है, दो लार्ज वाटर बॉडी, एक स्मॉल वाटर बॉडी होती है जो कनेक्ट करता है दो लार्ज वाटर बॉडीज के साथ। यहाँ क्या करता है, दो लैंड मासेस को सेपरेट करता है, इंडिया को श्रीलंका के साथ सेपरेट करा है, या अरेबियन सी को बे ऑफ बंगाल के साथ ज्वाइन करा। एक्जैक्टली यहाँ पर देखो मैंने दो लैंड मासेस का नाम लिया, एक मैंने लिया अफ्रीका का मोरक्को, दूसरा मैंने स्पेन का यूरोप लिया। ये ले लो अफ्रीका का मोरक्को और ये ले लो स्पेन का यूरोप, ठीक है। सो यूरो, यूरोप का स्पेन, ये स्पेन है, ये मोरक्को है, मोरक्को अफ्रीका का पार्ट है, स्पेन यूरोप का पार्ट है, यूरोप का पार्ट है, ठीक है। और यहाँ से एक स्ट्रेट पास होती है जिसको क्या बोलते हैं, आपको बोलना है, उसको बोलते हैं सर स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर, ठीक है, ठीक है, स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर बोला मैंने। लेकिन अब ये किस वाटर बॉडी को कनेक्ट करता है, लैंड मास तो सेपरेट किया है इसने, लैंड किस वाटर बॉडी को कनेक्ट करता है, आपको बोलना है सर एक साइड से मेडिटेरेनियन सी, एक साइड, तो यहाँ पर आप लिखोगे ये मेडिटेरेनियन सी है और यहाँ पर बोलोगे सर ये पूरा जो है ये अटलांटिक ओशन है। इस तरीके से आपको रफ पे लिखना है, रफ पे आपको स्टेटमेंट नहीं लिखना है, रफ को आपने अपने इमेजिनेशन करके आपको ये बनाना है। ये आ गया आपको समझ। अब मैं आपको मैप पे लेकर जाऊंगा तब आपको ये चीज समझ में आ जाएगा। यार अभी मैंने इसको पिक्चर लिया था, मैं देखा तब आपको समझ में आ जाएगा। एक सेकंड रुको, इसको विजुअलाइज करना, मैं अगर तेज चलूंगा, तेज पढ़ाऊंगा कोई मतलब ही नहीं रहेगा मेरा, आपको याद ही नहीं रहेगा सर क्या पढ़ा रहा है World Geography, ठीक है। इसलिए मैं आपको इमेजिनेशन, हम हमें अगर इसमें टाइम भी लगेगा लेकिन आपको पूरा कॉन्सेप्चुअली आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ध्यान से मैं इसको इतना ही जूम कर पा रहा हूँ, एक सेकंड रुको मैं फिर से देखता हूँ इसको, अगर मैं कर पाया इसको जूम, हम्म इतना ही जूम हो रहा है। आप इसी पे थोड़ा फोकस करो, देखो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप देख पा रहे हो ये देखो यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी है, ठीक है, ये मेडिटेरेनियन सी हो गया, हम्म मोरक्को, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, मेडिटेरेनियन सी दिखाया मैंने आपको, हाँ स्पेन, हाँ ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये मैंने क्या बोला, मैंने बोला अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो है ये किसको कनेक्ट करता है, ये एशिया, ये यूरोप के साथ कनेक्ट होता है एक जगह पर। देखो ये स्पेन है, ये स्पेन देखो, ये वाला जिसको मैंने हाईलाइट किया, ये वाला, ये हो गया स्पेन। नीचे क्या है, नीचे देखो मोरक्को। स्पेन यहाँ से किसका पार्ट है, आपको बोला सर स्पेन तो यूरोप का पार्ट है, तो ये तो पूरा यूरोप का ही पार्ट है, स्पेन यूरोप का पार्ट है, लेकिन ये कनेक्ट हो रहा है यहाँ से किसके साथ, अफ्रीका के किस वाले साथ, किस वाले पार्ट के साथ, आपको बोलना है सर ये मोरक्को के साथ कनेक्ट हो रहा है। कुछ बात समझ में आ रही है। और इसके थ्रू एक स्ट्रेट पास होती है जिसको बोला जाता है स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर। ये स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर ये है, ये वाली स्ट्रेट है स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर। अब देखो स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर क्या करता है, ये स्पेन को कनेक्ट करता है मोरक्को के साथ। या आप ये भी बोल सकते हो ये स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर क्या करता है, ये देखो ये पूरा मेडिटेरेनियन सी है और यहाँ से पूरा क्या है, ये यहाँ पर अटलांटिक ओशन है। I hope ये बात आपको पूरी समझ आ रही होगी मैं क्या बोल रहा हूँ, कुछ समझ आ रहा है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये आया समझ, ये वाला, ये वाला, ठीक है। इसने नहीं लिखा इसका स्ट्रेट का नाम, लेकिन मैं आपको दूसरे मैप पे दिखा, एक सेकंड रुको, अगर वो दूसरा मैप था मेरे पास, दूसरा वाला पार्ट, चलो कोई इशू नहीं है। हाँ ये है, ये है, देखो ये पूरा, देखो आप, ये पूरा अफ्रीका है ना, देखो अफ्रीका किसके साथ कनेक्ट होता है, यूरोप के साथ। और यहाँ पर मोरक्को था और यहाँ पर क्या था, ऊपर ऊपर था स्पेन, और इसके बीच में क्या था, आपको बोलना है स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर। ये किसको कनेक्ट करता है, मेडिटेरेनियन सी को, किसके, अटलांटिक ओशन। देखो ये पूरा अटलांटिक ओशन है और यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी था और ये वाली स्ट्रेट थी। ये I hope ये पूरा आपको समझ आया होगा, ये आप देख सकते हैं। देखो यहाँ पर वो जूम करने से थोड़ा ये ब्लर हो जाता है, but still you can see it, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, ये मेडिटेरेनियन सी है, सॉरी एक सेकंड रुको, ये मेडिटेरेनियन सी है, ये अटलांटिक ओशन है, और बीच में जो ये वाला लाइन जो मैं ड्रॉ करता हूँ, ब्लू वाली लाइन, ये हो गया स्ट्रेट, और ये हो गया स्पेन, और ये हो गया मोरक्को। आपको वर्ल्ड का भी पता चल रहा है कहाँ कहाँ पर स्पेन है, कहाँ पर मोरक्को है, ठीक है। हम्म ये देखो स्यूज कैनाल भी यहाँ पर अभी मैं दिखाता हूँ, ये कैनाल एक है जिसको बोलते हैं स्यूज कैनाल। यहाँ पर ये पूरा नजर नहीं आ रहा, बट स्टिल मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो स्यूज कैनाल है, ठीक है। ये भी हमें देखना है, स्यूज कैनाल कनेक्ट करता है किसको, अफ्रीका को किसके साथ, एश इसके साथ, एशिया के साथ, ये भी हम देखते हैं। अभी रुको एक मिनट में जब वापस आने दो, यहाँ पर आपको ये समझ में आ जाएगा ना, उसी उसी पे था, जूम करने से ये हो जाता है वो, ठीक है। हम्म स्यूज कैनाल, हाँ यहाँ पर स्यूज कैनाल से नहीं दिखा, यहाँ पर स्यूज कैनाल है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। I hope यहाँ तक ये बात, मैं तो पूरी कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को समझाने की, आप समझ सकते हो किस तरीके से इस चीज़ को करना है। ये हो गया था, ठीक है, एक सेकंड, हाँ ये पाँच छः पॉइंट्स हो गए।
हो गया ये स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर क्वेश्चन तो समझ आया होगा। Suez Canal it is located between Jordan and Egypt, याद रखना जॉर्डन और इजिप्ट के बीच में, Jordan and Egypt and connects Mediterranean Sea to Red Sea. ये स्यूज कैनाल क्या करता है, ये मैंने कैनाल बनाया है स्यूज कैनाल, ये किसको कनेक्ट करता है आपको बोलना है। यहाँ पर मैं एक सी बना लूंगा जिसको बोलते हैं रेड सी, और लेफ्ट साइड से मैं एक सी बनाता हूँ जिसको बोलते हैं मेडिटेरियन सी। तो इसको याद रखो, इसको मेडिटेरियन सी बोलते हैं, इसको जो है रेड सी बोलते हैं। और स्यूज कैनाल किसको कनेक्ट करता है आपको बोलना है मेडिटेरियन सी को रेड सी के साथ। इसको टिप पे रखना है, कोड बना लेना जो आपको बनाना होगा, बट ये याद रखना है स्यूज कैनाल जो है दो लैंड मासेस को कनेक्ट करता है, किस किस को आपको बोलना है जॉर्डन इजिप्ट, या ये बोल सकते हो ये कनेक्ट करता है दो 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 वाटर बॉडीज को, एक करता है मेडिटेरियन सी को रेड सी के साथ connect. It was designed by, को याद रखना ये आर्टिफिशियल है, ज़्यादा डिटेल में यहाँ पर नहीं जाऊंगा, उतना आपको जानना जरूरी नहीं है, बस इतना याद रखो इसको डिज़ाइन किसने, इस इतना याद रखो इसको यहाँ पर डिज़ाइन किसने किया, इंजीनियर एफ डी लेस लेस्प्स ने इस, इसने क्या किया, डिज़ाइन किया। लेस्पी ने इसको क्या किया है, याद रखना लेस्पी ने इसको डिज़ाइन किया हुआ है, ये पूछ सकते हैं लेस्पी का नाम, ठीक है। उसके बाद it runs from Suez in Red Sea to Port Said in Mediterranean Sea. ये कहाँ से कहाँ रन करता है, अब एक ये तो मैंने कैनाल बना लिया स्यूज कैनाल, ये कहाँ से कहाँ रन करता है, मैंने बोला रेड सी और दूसरा मैंने मेडिटेरियन सी बोला, लेकिन रेड सी से किस वाले पार्ट से आता है, आपको बोलना है रेड सी से आता है ये, ठीक है, ठीक है। Runs from Suez in Red Sea, ठीक है, स्यूज रेड सी जो है, और पोर्ट सैड जो मेडिटेरियन सी के पास, दो जगह मैंने बोला, एक मैंने बोला पोर्ट सैड, मैंने बोला स्यूज, एक तो मैंने स्यूज बोला और दूसरा मैंने पोर्ट सैड मैंने बोला, दोनों जगह का नाम याद रखना है। इसका मतलब ये कनेक्ट तो कर रहा है स्यूज कैनाल को, स्यूज कैनाल कनेक्ट कर रहा है रेड सी को मेडिटेरियन के साथ, लेकिन रेड सी का कौन सा वाला हिस्सा आपको बोलना है स्यूज वाला पार्ट, और कहाँ तक चला जाता है आपको बोलना पोर्ट सैड तक चला जाता है। फिर से मुझे मैप पे आना पड़ेगा, यहाँ पर दिखाना पड़ेगा अगर नजर आया, पोर्ट सैड नहीं है यहाँ पर, कल मैं दिखाऊंगा, कोई इशू नहीं है, कल मैं दिखाऊंगा, मुझे दूसरा मैप लाना पड़ेगा, ठीक है, नोट्स वाला लाना पड़ेगा जहाँ पर मैंने नोट्स पे लिखा है, तब आपको ये नजर आ जाएगा। अभी आप इतना याद रखो ये कनेक्ट कहाँ पर होता है, इन जगहों पर कनेक्ट हो रहा है, ये यहाँ तक हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं हम, उसके बाद स्ट्रेट ऑफ बाल बाब एल मेंडब, याद रखना स्ट्रेट ऑफ बाब एल मेंडब, ये आपको सब कुछ याद रखना, आसान चीज़ें नहीं है, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको आसान बनाने के लिए, ठीक है। आपने पहली बार पढ़ा इसलिए आपको मुश्किल लगेगा थोड़ा सा, लेकिन याद रखना जरूरी है। Strait strait of बाल अब Bab el Mandeb, it It lies between Djibouti and Yemen and connects Red T Red Sea to Gulf of Aden. याद रखना एक स्ट्रेट है जिसको बोलिए S T R A I G S T नहीं है, ये S T R A I T है एक्चुअली यहाँ पर, जिसका नाम है स्ट्रेट ऑफ बाब एल मैंडब जो है ये कनेक्ट करता है डीजी बोटी को। याद रखना डीजी बोटी को कनेक्ट करता है यमन के साथ और किसको, रेड दो दो दैट में एक स्ट्रेट क्या करता है, दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करता है या दो लैंड मासेस को सेपरेट करेगा। तो किस किस को सेपरेट करता है आपको, डीजी बोटी को यमन से अलग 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 करता है। सपोज ये मैंने डीजी बोटी बनाया, ये मैंने यमन बना लिया और इसके बीच में जो स्ट्रेट आ जाएगी इसको क्या बोला जाएगा, आपको बोला बाब अल मैंडब। फिर किन वाटर बॉडीज को कनेक्ट करता है, आपको बोलना यहाँ से एक वाटर वाटर बॉडी है जिसको बोलते हैं रेड सी और दूसरा जो है गल्फ ऑफ एडन, आपको याद रखना है। तो हर दोनों साइड से आपको याद रखना, लैंड मासेस के हिसाब से भी याद रखना आपको, वाटर बॉडीज के हिसाब से भी याद रखना आपको, ठीक है। ये हो गया। द ग्रेट रिफ्ट वैली जो मैंने अभी बोला आपको, Great Rift Valley is a major physiographic region. Great Rift Valley is a major physiographic region which lies in the eastern part of Africa. Question आ जाएगा कि ये कहाँ पर है ग्रेट रिफ्ट वैली, आपको बोलना है ये अफ्रीका का पार्ट है। कहाँ पर पा, पाया जाता है, आपको बोलना है eastern part of Africa. Most of the lakes are located in this valley. इस वैली में, किस ग्रेट रिफ्ट वैली में है मैक्सिमम जितने भी लेक्स हैं अफ्रीका में, maximum lakes Great Rift Valley में पाए जाते हैं। However Lake Victoria is not a part of the Rift Valley. याद रखना लेक विक्टोरिया जो है ये रिफ्ट वैली का पार्ट नहीं है। यहाँ पर मैं मैप पे आपको दिखाता हूँ, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। एक सेकंड रुको, देखो अभी मैंने आपको एक माउंट बहुत बोला था, माउंट किलिमंजारो, आप देख सकते हैं ये माउंट किलिमंजारो है, इसको यहाँ से पढ़ लेना माउंट किलिमंजारो। मैंने क्या बोला था आपको कि माउंट किलिमंजारो हाईएस्ट है, तो देखो ये लिखा भी हाईएस्ट है और वॉल्केनो इरप्शन भी होता है यहाँ पर, ये आप देख सकते हो ये अफ्रीका के यहाँ पर माउंट किलिमंजारो है। सहारा डेजर्ट का मैंने आपको बोला था, अभी आप देखो ऊपर सहारा डेजर्ट ऊपर ही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सहारा डेजर्ट के बारे में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। माउंट एटलस भी रेंज, एक एक रेंज है जिसको बोलते हैं एटलस रेंज, वो भी यहाँ पर है, ठीक है। ये मैं आपको बताता हूँ अभी, अभी आप थोड़ा सा पेशेंस रखो, मैं आपको बताता हूँ सब कुछ। देखो ये स्यूज कैनाल है ना, स्यूज गल्फ है, ये रेड सी है, ठीक है, ये आप देख सकते हो ये वाला यहाँ पर, ठीक। ये देखो ये मेडिटेरेनियन सी है, ठीक, ये आप देख लो, हो गया ये वाला। जो और कुछ दिखाना था, ये मैप कहाँ गया, हाँ ठीक है, चलो आगे चलते हैं। ये पॉइंट भी हो गया, रिफ्ट वैली का पॉइंट हो गया। The Rift Valley is a major physiographic region lies in the eastern part of Africa. Africa का ईस्ट वाला पार्ट जो है वहाँ पर रिफ्ट वैली हमें देखने को मिल रहा है और most of the lakes are located in this valley, most lakes इसी में वैली है। और इंपॉर्टेंट लेक जो है जिसको बोलते हैं लेक विक्टोरिया, ये रिफ्ट वैली का पार्ट नहीं है, याद रखना। विक्टोरिया लेक जो है रिफ्ट वैली का पार्ट नहीं है, बस इतना आपको कीवर्ड याद रखना।
उसके बाद लेक विक्टोरिया किसके थ्रू पास होता है? इक्वेटर जो है लेक विक्टोरिया थ्रू के पास, इक्वेटर लेक विक्टोरिया के थ्रू भी पास होता है। एक क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि Lake Victoria also passes through equator and it is the largest lake of Africa which shares its borders with three countries Kenya, Tanzania and Uganda. ये आपको याद रखना है, क्वेश्चन पूछा जाता है, ये लेक विक्टोरिया दिया गया है और क्वेश्चन ये पूछा जाता है इसकी ये किस किस कंट्री के साथ बॉर्डर बनाता है। आपको बोलना है कीनिया के साथ, आपको तंजानिया के साथ, आपको बोलना है युगांडा के साथ। 2018 में यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया लेक विक्टोरिया की कॉम्बिनेशन बताओ किस किस कंट्री के साथ बॉर्डर बनाता है, और आपको इसको टिक करना था। I hope ये आप बात समझ आई होगी आपको, ठीक है। लेक विक्टोरिया पे कितने कंट्रीज के साथ बॉर्डर बनाता है, आपको बोलना है तीन कंट्रीज के साथ, कीनिया, तंजानिया एंड युगांडा के साथ, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद लेक तंगिया, ये क्या है, अच्छा एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, ठीक है। लेक टंगानिका जो है ये सेकंड लार्जेस्ट लेक है अफ्रीका का। आपको सिर्फ लेक विक्टोरिया अगर याद रखोगे तो वही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बट स्टिल मैं यहाँ पर पढ़ रहा हूँ, लिखा है लेक टंगानिका जो है ये सेकंड लार्जेस्ट लेक अफ्रीका है, is surrounded by Tanzania, Zambia, ठीक है, बुरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो जिसको जायर बोलते हैं, एंड बुरुंडी, याद रखना ये इसको जो है इन इन कंट्रीज के साथ बॉर्डर बनाता है। लेकिन लेक लेक विक्टोरिया आप यहाँ पर याद रखो, इतना ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लेक चाड जो है ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा गया है यहाँ पर, ये एक एग्जाम में पूछा गया इसलिए मैं यहाँ पर इसको हाईलाइट किया हुआ है। ये इस लेक के बारे में पूछा गया, lies in Central Africa and is surrounded by four countries. ये अफ्रीका के सेंट्रल पार्ट में है और इसके आसपास जो है चार कंट्रीज ने इसको कवर कर लिया। ये एक कंट्री है, दूसरी कंट्री है, तीसरी कंट्री, चौथी कंट्री है। याद रखने की जरूरत नहीं है कंट्रीज का नाम, बस इतना रखो याद कि लेक चाड अगर पूछा जाएगा ये किसका पार्ट है, आपको बोलना है ये अफ्रीका का पार्ट है, ठीक है। It forms inland drainage because the river falls, ये इनलैंड ड्रेनेज बनाता है, याद रखने की जरूरत नहीं है, बस जो मैं जहां पर मैं ज़्यादा जोर करूंगा वो आपको याद रखना है, ठीक है। बस ये याद रखो the highest peak of Africa is Mount Kilimanjaro, जो हाईलाइट ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है। किस रीजन में आपको बोला तंजानिया रीजन में है। इसका इसमें क्या है, वॉल्केनिक इरप्शन भी देखने को मिल रहा है। It is a volcanic peak and remains covered with snow throughout the year. ये एक वॉल्केनिक पीक होता है और यहाँ पर पूरा साल जो है क्या रहती है, स्नो जो है इसके ऊपर होता है। एटलस माउंटेन याद रखना, एटलस माउंटेन के बारे में, ठीक है। Motu is located at algae, मैंने लिखा है, कुछ कोड अपना है मेरा ये, ठीक है। एटलस की बात करना, लोकेटेड इन मोरक्को, याद रखना। सबसे पहला पॉइंट एटलस कहाँ पर है, आपको बोला मोरक्को में। मैंने आपको मोरक्को दिखाया था अभी, जो स्पेन के साथ बॉर्डर बना रहा था। मोरक्को में क्या है, आपको बोला एटलस माउंटेन है। दूसरा पॉइंट जो है that is, ये क्या है, ये भी है यंग फोल्ड माउंटेन, ये मोरक्को, ठीक है, ये मोरक्को में भी है, इसका रेंज है, ठीक है। रेंज तो कंट्रीज के थ्रू तो हो गई डेफिनेटली, अब कितने कंट्रीज के थ्रू है, आपको बोला मोरक्को के थ्रू भी है, तुनिशिया के थ्रू भी है और अल्जीरिया के थ्रू भी है, ये रेंज जो है ये पास होता है। और अल्जीरिया क्या है, ठीक है, and Algeria and are young fold tertiary, ये यंग फोल्ड माउंटेन है। कौन सा क्वेश्चन आएगा, जैसे हिमालय यंग फोल्ड माउंटेन, इसी तरीके से एटलस भी यंग फोल्ड माउंटेन से। कौन सा पीरियड है, टर्शियरी पीरियड का, ठीक है। The largest the largest hot desert, ये हॉट लिखा है, ठीक है, the largest hot desert of world, world का हॉट डेजर्ट जो that is Sahara desert lies in the northern part of Africa, Africa के नॉर्दर्न पार्ट में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है, क्योंकि डेजर्ट्स का भी, डेजर्ट्स भी फिजियोग्राफी में ही आता है, जैसे मैंने इंडिया में आपको पढ़ाया था, इसी तरीके से एटलस माउंटेन भी फिजियोग्राफी में आएगा। तो Atlas mountain Morocco, Tunisia, Algeria में आपको याद रखना यंग फोल्ड माउंटेन है। दूसरा पूछा जाएगा वर्ल्ड का हॉटेस्ट डेजर्ट कौन सा, आपको बोलना सहारा डेजर्ट, ठीक है, ये कहाँ पर, ये नॉर्थ पार्ट ऑफ अफ्रीका में। बाकी कौन कौन सा डेजर्ट है अफ्रीका में ये भी बता दूं मैं आपको। नूबियन डेजर्ट जो है ये इजिप्ट इजिप्ट में है। कालाहारी डेजर्ट इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और निम्बेब डेजर्ट भी याद रखना है। डेजर्ट्स में अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताओ कालाहारी डेजर्ट कहाँ पर है, आपको बोलना है अफ्रीका में। क्वेश्चन अगर आएगा बोला जाएगा ये बताओ कि निम्बेब डेजर्ट कहाँ पर है, आपको बोलना है अफ्रीका में, ठीक है। द हाईएस्ट, ये मैं आपको मैप्स के थ्रू भी अभी दिखाऊंगा। The highest temperature in the world has been recorded at Al Azizia, याद रखना लीबिया, जिसको लीबिया बोलते हैं, अल अजीजिया, याद रखो अल अजीजा कहाँ पर, लीबिया में, I Z I Z I Y A H, Al Azizia highest temperature, world का हाईएस्ट टेम्परेचर देखने को मिल रहा है आपको बोलना अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, कहाँ पर, आपको बोलना अल अजीजा लीबिया में। कितना होता है, आपको बोलना 58 degree centigrade, making the world's hottest place in the world, right, ये आपको याद रखना है। The river Nile is the longest river of the world, it has two tributaries, याद रखना है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, रिवर नाइल अगर ये फ्लो हो रहा है, इसकी दो ट्राइब्यूटरीज हैं, कौन कौन से, आपको बोलना सर एक ये ट्राइब्यूटरी होगी, एक ये ट्राइब्यूटरी होगी, एक का नाम जो है that is the blue Nile, ये तो याद रहेगा ब्लू नाइल, दूसरा जो है दूसरा व्हाइट नाइल है, एक ब्लू नाइल है दूसरा व्हाइट नाइल है। अभी मैं मैप पे ही दिखा दूँ आपको, सो आपको ये पूरा समझ आए कौन कौन सा है, ब्लू नाइल और व्हाइट नाइल इसका जो है। उसके बाद आगे चलते हैं, Blue Nile originates from Lake Tana in Ethiopia. अब ब्लू लेक है क्योंकि अगर आपने लेक तो पढ़ा है, इसका ओरिजिन भी पता होना चाहिए। रिवर नाइल तो है लार्जेस्ट लेक, इसकी दो ट्राइब्यूटरीज हैं। अब कौन कौन सी हैं आपको याद रखना है, ब्लू नाइल और व्हाइट नाइल। तो याद रखना ब्लू नाइल की ट्राइब्यूटरी कहाँ पर है, आपको बोलना है एक लेक है जिसको बोलते हैं लेक ताना, ताना। अब ये कहाँ पर है, आपको बोलना है ये इथोपिया में है। Whereas White Nile originates from Lake Albert in Uganda, लेकिन व्हाइट नाइल का जो ओरिजिन जो है आपको बोलना है कहाँ पर, लेक अल्बर्ट युगांडा में। Blue Nile and White Nile, जैसे मैंने आपको बोला था ना कि एक इंडिया का एक रिवर मैंने बोला था आपको, कुछ को जो उत्तराखंड से ओरिजिन हो रहा था, मुझे अभी याद नहीं आ रहा था, ठीक है, जहाँ पर वो दो ब्रांच आ रहे थे फिर मिल रहे थे वो, और फिर एक न आगे चल रहा था वो गंगा, ठीक है, गंगोत्री ग्लेशियर से जब निकल रहा था, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। बस उसी तरीके से यहाँ पर क्या होता है, ये ब्लू नाइल और व्हाइट नाइल जब निकलता है, ये क्या करते हैं, ये मीट करते हैं एक जगह पर जिसको बोला जाता है खारतोम। ये पूछा गया है एसएससी में, खारतुम, ये बताओ ब्लू नाइल और वाइट नाइल जो है ये कहाँ पर और मीट करते हैं, आपको बोलना खारतुम। खारतुम याद रखना है जो नॉर्थ सूडान जो है उसका कैपिटल है, ठीक है। और उसके बाद जब ये ब्लू नाइल आ गया, वाइट नाइल आ गया, इसके बाद ये मिल जाते हैं और आगे चला जाता है और फिर ये नाइल के नाम पे चलता है आगे, रिवर नाइल पे, अदरवाइज ये पीछे इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। Egypt is called as the gift of river Nile, याद रखना इजिप्ट को बोला जाता है gift of river Nile, Egypt के थ्रू रिवर नाइल पास होता है। And and Cairo that is capital of Egypt, Cairo जो है ये कैपिटल ऑफ इजिप्ट है, is considered as the largest largest town of Africa. In Africa का लार्जेस्ट टाउन जो है दैट इज द कायरो, याद रखना कायरो जो है इसको कंसिडर किया जाता है लार्जेस्ट टाउन ऑफ कौन सा लार्जेस्ट टाउन किसका, अफ्रीका का। और कायरो जो है ये कैपिटल किसका है, इजिप्ट का, which is situated on the bank of river Nile. ये कहाँ पर है, लोकेटेड रिवर नाइल के बैंक पे है, ठीक है। Cairo and Alexandria are important centres of cotton textile, cotton textiles के इंपॉर्टेंट सेंटर्स भी इनको कंसिडर किया जाता है। आई होप ये बात तो आपको यहाँ तक समझ आ रही होगी। फिर विक्टोरिया के बारे में पढ़ेंगे। विक्टोरिया लेक मैंने बोला था, Victoria falls into a river called Zambezi river, याद रखना है विक्टोरिया जो है ये एक फॉल होता है, ये विक्टोरिया फॉल जो है इस तरीके से वाटरफॉल जो होता है ये किस लेक में आ जाता है, फिर किस रिवर के साथ मिल जाता है, आपको बोलना है Zambezi river. Victoria Falls on Zambezi river is known as a smoke that thunders. Question पूछा जाएगा किसको बोला जाता है स्मोक दैट थंडर्स, आपको बोलना है विक्टोरिया फॉल को बोला जाता है, विक्टोरिया फॉल को बोला जाता है smoke that thunders. It is higher and wider than even the famous Niagara Fall of North America. ये हायर भी है और वाइडर भी है, किससे, नायग्रा फॉल से। क्वेश्चन आएगा कि जो आपके पास विक्टोरिया फॉल है कहाँ पर है, आपको बोलेंगे अफ्रीका कॉन्टिनेंट पे। आपको क्वेश्चन आएगा कि नायग्रा फॉल जो ये कहाँ पर, आपको बोला नॉर्थ अमेरिका में है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ये अपना पानी कहाँ पर ड्रेन करता है, रिवर ज़म्बेजी पानी जो है अपना ड्रेन करता है किसमें, मोजाम्बिक्यू चैनल में ड्रेन करता है। मैं आपका हर एक पॉइंट बताता हूँ यहाँ पर, ठीक है। द कारीबा डैम, याद रखना कारीबा डैम जो है on river Zambezi is the largest producer of water power of Africa. Africa का वाटर पावर पावर जो है, या आप बोल सकते हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट जो है वो किस रिवर पे आपको बोलना है, रिवर ज़म्बेजी। और कौन सा डैम बनाया गया उसके लिए आपको बोलना है कारीबा डैम, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद Aswan dam that is Nasir dam, Nasir dam on the river Nile of the Egypt is another very large big dam, ये आपको ये पता होना चाहिए। उसके बाद रिवर कॉन्गो, मैंने इसको स्टार बना लिया मतलब ये आ चुका होगा। रिवर कॉन्गो जिसको बोला जाता है जायर रिवर भी, is the most voluminous river of Africa and is the only river in the world, ठीक है, वॉल्यूमिनस रिवर जो है अफ्रीका का।
एंड क्या है, voluminous river which cuts equator twice. Most important point है, ऐसा कौन सा पॉइंट है, दैट मीन्स ये इक्वेटर जो है ना, दैट मीन्स अगर ये लेक आ रहा है सपोज, ये वॉल्यूमिनस रिवर है, किसका मैंने बोला था, विक्टोरिया का मैंने बोला था, ये कौन सा था, एक सेकंड रुको मुझे चेक करने दो। हाँ, रिवर कॉन्गो जो है, जिसको जायर रिवर भी बोलते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ऐसा कौन सा रिवर है जो इक्वेटर को दो बार कट करता है। सपोज ये मैंने अगर इक्वेटर बना लिया, अब आप बोलोगे सर इक्वेटर को दो बार कैसे कट करेगा, क्योंकि अगर यहाँ से इसका ओरिजिन ये ऐसे ऐसे पास हो रहा होगा, चलता होगा ऐसे ऐसे, फिर फिर इसने ऐसे क्रॉस किया होगा, फिर इस ओरिजिन में आया होगा। सपोज इसका ओरिजिन तो ये है और फिर लास्ट पे स्टेट्स के थ्रू पास होकर एक बार तो यहाँ पर इसने क्रॉस किया किसको, इक्वेटर को, फिर यहाँ पर आकर स्टेट्स के थ्रू कंट्रीज के थ्रू पास होकर फिर इस तरीके से आया होगा और इसने दो दो बार क्या करता है, ये इक्वेटर को दो जगहों पर कट करता है। याद रखो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपको मैंने बोला अभी, ठीक है। किस रिवर के बारे में, कॉन्गो रिवर के बारे में, ठीक है। Congo basin receives convectional rain throughout the year. यहाँ पर क्या होता है, एक रेनफॉल होता है जिसको बोलते हैं कन्वेक्शनल रेनफॉल। ये जो होता है earth sorry earth heat up हो जाता है, फिर एयर जो होता है वो वार्म हो जाता है। इसके नियर बाय जगह जो जो एयर जो होता है, एयर वार्म हो जाता है, वार्म होने से क्या होता है, राइज हो जाता है, फिर वाटरफॉल हो जाता है, रेनफॉल हो जाता है, उसको बोलते हैं कन्वेक्शनल रेनफॉल। बस यहाँ तक आपको ये इंपॉर्टेंट जो है याद रखना है। बाकी जो भी बचा इसमें कल ही दे, कल कर कल जितने भी पॉइंट्स है ये मैं कल बताऊंगा। फिर हम क्या करेंगे, परसों नॉर्थ अमेरिका खत्म करेंगे। सात दिनों में आपका World Geography में अच्छे से कवर करके दूंगा। आई होप आपको World Geography ये जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट कुछ ना कुछ तो समझ आया होगा। Thank you so much for watching. अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स मेंशन करो, सो दैट कल मैं इंशाल्लाह फिर इसका दूसरा पार्ट लेकर आऊँगा। इसके हर एक पॉइंट को लिखो, रफ पे लिखो अपनी लैंग्वेज में जिस हिसाब से लिखना है। कोशिश करो कि ज़्यादा से ज़्यादा डायग्राम्स बनाने की, डायग्राम से समझने की, और फिर सीधे से क्वेश्चंस लगा लो, आपके क्वेश्चंस बन जाएंगे। Thank you so much for watching me.